नए वर्ष के पहले दिन गाय को खिला दें ये एक छोटी सी चीज, कंगाल भी हो जाएगा करोड़पति। सभी तरह के कष्टों से मिल जाएगी मुक्ति। पितृदोष दूर होगा, अन्न धन से आपका घर भरा रहेगा, आपकी शनि की साढ़े साती भी दूर होगी, आपकी सात पीढ़ियों तक सुख बरसेगा, दुख संकट कष्ट सब कुछ दूर होगा, सभी सुख आपके कदमों में आ जाएंगे। यदि आप एक छोटी सी चीज गाय को खिला देते हैं तो रंग से राजा बन जाएंगे, तत्काल गरीबी दूर हो जाएगी, तैंतीस कोटि देवी देवता प्रसन्न हो जाएंगे। व्यक्ति के घर में अन्न धन की कमी नहीं होगी, उसका घर अन्न धन से भरा रहेगा। तो आइए जानते हैं कौन-कौन से वो उपाय हैं जिसे आप 2024 नए साल की शुरुआत में अगर कर लेते हैं तो आपके जीवन की सभी कष्ट, सभी गरीबी दूर हो जाएगी। चलिए जानते हैं उन उपायों को, लेकिन उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप रोज़ कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट में हर हर महादेव ज़रूर लिखें। दोस्तों, नए साल के दिन तीर्थ स्नान करना बड़ा ही फलदायी और शुभ माना जाता है। यदि आपके द्वारा किसी पवित्र नदी में स्नान करना संभव नहीं है तो आपको क्या करना है कि घर पर ही नहाने के पानी में गंगा जल मिला करके स्नान कर लेना है। उसके बाद आपको घर के पूजा स्थल को साफ करके पूजा अर्चना करना है, पितरों को निमित्त पिंडदान करना है, अन्न धन वस्त्र दान जरूर करें और नव वर्ष के दिन दान पुण्य करने से सभी इच्छा पूर्ण हो जाती है। नए साल के दिन पूर्वजों की पूजा जरूर करनी चाहिए। इस दिन तर्पण पिंडदान करने से पूर्वजों को बहुत शांति मिलती है, आपको मोक्ष मिलता है। साथ ही इस दिन पितृदेव के साथ साथ हनुमान जी और शनिदेव की पूजा भी जरूर करनी चाहिए। इस दिन इनकी पूजा अर्चना करने से मंगल दोष दूर होता है, व्यक्ति के जीवन में सुख समृद्धि की समृद्धि की सुख की प्राप्ति होती है, आपकी हर मनोकामना पूर्ण होती है। एक और उपाय जो आपको नए साल पर ज़रूर ज़रूर करना है वो ये है कि आपको पीपल के पेड़ के नीचे आटे का एक चौमुखी दीपक जला देना है, फिर उसमें सरसों का तेल डालकर कलावे की बाती लगा देनी है, साथ में उसमें दो फूल वाले लौंग भी डाल देने हैं और उस पीपल के पेड़ के नीचे अपनी इच्छा मांग करके उसे वहीं छोड़ दें। इक्कीस दिन में आपको जो भी आपकी मनोकामना थी वो पूर्ण हो जाएगी। अब वापस से बात करते हैं गाय से जुड़े वो कौन-कौन से उपाय हैं जिसे करने से आपके जीवन में धन संपदा की कभी कमी नहीं होगी, कंगाली दूर हो जाएगी, सभी कष्ट दूर होंगे, सुख समृद्धि से घर भरा रहेगा। दोस्तों, माना जाता है कि गौ माता की देह में तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है, तो यदि आपके लिए संभव हो तो सुबह की बनाई हुई पहली रोटी भोजन के रूप में गाय को अवश्य खिलानी चाहिए। जो ज़्यादा गौ माता की पूजा करते हैं उन सभी पर देवी देवता की कृपा बनी रहती है। गौ सेवा करने से सभी तरह के दोष दूर हो जाते हैं।
ये अच्छा शुभ माना जाता है। हर तरह के मांगलिक कार्यों में गौ माता से जुड़ी हुई चीज़ें जैसे कि गौमूत्र, गोबर या फिर उसका दूध, घी इत्यादि का प्रयोग करना अत्यंत शुभ माना जाता है। इससे आपको भाव की प्राप्ति होती है। सनातन धर्म के अनुसार जिस घर में गाय होती है उस घर से सभी तरह के वास्तु दोष दूर हो जाते हैं। सप्ताह में या महीने में एक बार परिवार के साथ आपको जाकर गौशाला में गाय को चारा ज़रूर खिलाना चाहिए। इससे आपको शुभ फल की प्राप्ति होती है। साथ ही दोस्तों, गौ पूजा और गौ सेवा से नौ ग्रह शांत हो जाते हैं। गर्मियों में गौ माता को पानी ज़रूर पिलाएं। दोस्तों, अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो माता रानी का नाम लेकर के चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट में जय गौ माता ज़रूर लिखें। अनेक देवी देवता को धारण करने वाली गौ माता के कई शुभ और अशुभ संकेत भी होते हैं। गाय का दूध धोते समय यदि गाय द्वारा ठोकर मारने पर दूध गिर जाता है तो यह अपशगुन माना जाता है। यदि कोई यात्रा पर निकल रहा है और गाय अपने बछड़े को दूध पिलाते सामने आ जाए तो यात्रा अवश्य सफल होती है और आपका कार्य ज़रूर पूरा होता है। यात्रा पर जाते समय गाय की आवाज़ आना और रात्रि में गाय का ओंकार की आवाज़ भी शुभ मानी जाती है। इसके साथ ही आपको गाय के साथ भूलकर भी ये काम नहीं करने चाहिए, वरना आपको पाप का भागी बनना पड़ता है। यदि कोई गाय पर डंडे से वार करता है या उस पर पानी फेंक देता है, गाड़ी से ठोकर लग जाती है या किसी भी प्रकार से गाय पर अत्याचार करते हैं जिसके कारण वो बेजुबान पशु अक्सर ही अपना प्राण त्याग देते हैं, तो ये पाप कर्म माना जाता है। इसलिए शास्त्रों समेत कई जगह पर यह उल्लेख किया गया है कि गाय को कभी भी मारना पीटना नहीं चाहिए। शास्त्रों में गाय को माता का दर्जा दिया गया है और जो लोग गाय को मारते हैं वो पाप के भागी बनते हैं, उन्हें नरक की याचना झेलनी पड़ती है। साथ ही पुराणों में ये कहा गया है कि लोग पानी पीते समय गाय को भगाते हैं, वो भी घोर पापी बनकर नरक भोगते हैं। वहीं जो लोग गाय को चारा खिलाते हैं, उनकी सेवा करते हैं, ऐसे लोग पाप से बिल्कुल मुक्त होते हैं और धनवान कुल में जन्म लेते हैं। साथ ही साथ आराम कर रही गाय को कभी भी उसके स्थान से उठाकर भगाना नहीं चाहिए। कहा जाता है जिस स्थान पर गाय बैठती है वहाँ पर किसी प्रकार की कोई भी नकारात्मक शक्ति कभी नहीं आती। वहाँ से नकारात्मक शक्तियाँ, नकारात्मक ऊर्जाएं समाप्त हो जाती हैं। गाय के बैठने के स्थान को जो लोग हमेशा साफ रखते हैं उन्हें अपने उन्हें उनकी पापों से मुक्ति मिल जाती है और वो गोलोक में जाते हैं। शास्त्रों में ये कहा गया है कि गाय का दूध उसके बछड़े के लिए होता है। उसके बछड़े के पीने के बाद ही गाय का दूध मनुष्य को लेना चाहिए, अन्यथा ये भी पाप माना जाता है।
गाय के ऊपर भी नहीं बैठना चाहिए। वो गौवंश होते हैं, उन पर बैठना आपको पापी बनाता है। सदैव उनकी सेवा करनी चाहिए। शास्त्रों में गाय के दान को भी बहुत महत्व दिया गया है। ये कई गुना फलदायी होता है, लेकिन बूढ़ी या बीमार गाय का दान कभी नहीं करना चाहिए। यदि आपके ऊपर पितृदोष हैं तो आपको किसी भी दिन या एकादशी या अमावस के दिन या किसी भी खास दिन पर गाय को रोटी, गुड़ चना आदि खिलाने से पितृदोष ज़रूर दूर होते हैं। एक जनवरी 2024 को तो ये कार्य ज़रूर कीजिएगा। गौ सेवा करना, गौ माता के चरणों को स्पर्श करना या फिर उनकी परिक्रमा करना बहुत शुभ माना जाता है। इससे आपको शुभ फल की प्राप्ति होती है। गाय को जब भी रोटी दें तो सुबह की पहली और ताज़ी रोटी होनी चाहिए और उसमें आपको गुड़ के साथ थोड़ी सी हल्दी मिला देनी है। गाय को फिर खिला देना है या फिर घी भी लगाकर आप उनको खिला सकते हैं। कभी भी सूखी रोटी नहीं खिलानी चाहिए। इससे आपको गौ माता का तैंतीस कोटि देवी देवताओं का सभी का मिलके आशीर्वाद प्राप्त होता है, शुभ फलों की प्राप्ति होती है। तो बस नए साल के पहले दिन गाय को ये चीज़ ज़रूर खिला दीजिएगा। आपका जीवन सब दुख, कष्ट, दरिद्रता से दूर हो जाएगा और आपके जीवन में सुख संपत्ति, धन, वैभव, समृद्धि की प्राप्ति हो जाएगी, सुख की प्राप्ति होगी। तो आप भी इसे ज़रूर करें। जय गौ माता, जय माता लक्ष्मी।